पश्चिम Germany में रूअर नदी पर एक प्यारी सी जगह, लेकिन करीब से देखें तो ये इतनी भी सुंदर नहीं। केविन, नोएल और उनके सहपाठी यहाँ मछली पकड़ने नहीं बल्कि कचरा साफ करने आए हैं। जहां भी उनकी नजर जाती है कचरा पड़ा दिखता है, कई किस्म का बहुत सारा कचरा। केविन और नोएल हमें कुछ रद्दी अखबार दिखाते हैं, सिगरेट लाइटर भी। उन्हें चिंता है कि इनसे तो आग भी भड़क सकती है। बहुत सारा प्लास्टिक और कांच की बोतलें भी पड़ी हैं। हाई स्कूल में पढ़ने वाले ये छात्र प्लास्टिक पायरेट्स नाम की मुहिम का हिस्सा हैं। इस रिसर्च प्रोजेक्ट में वे असली वैज्ञानिकों वाला काम करते हैं। वे पानी का सैंपल लेते हैं, नदियों और नदी किनारों से मिलने वाले कचरे को जांचते, गिनते और रिकॉर्ड रखते हैं। इस डाटा से कील शहर में वैज्ञानिक जर्मन नदियों का कचरा मैप बनाकर समंदर में जाने वाले कचरे का हिसाब लगाते हैं। 700 स्कूलों के 15,000 प्लास्टिक पायरेट्स ने 2016 से पूरे Germany में सैंपल जमा किए हैं। अब ये प्रोजेक्ट दूसरे यूरोपीय देशों में भी चल पड़ा है। दो साल से स्कूल के पाठ्यक्रम में रिसाइकलिंग का विषय शामिल है। उभरते वैज्ञानिकों की हौसला अफजाई करते हुए टीचर भी खुश हैं।
मुझे इस बात को लेकर चिंता होती है जब मैं लोगों को कचरा फैलाते हुए देखती हूँ, खासकर तब जब वो बच्चों के साथ होते हैं, तो मैं सोचती हूँ कि वो छोटे बच्चे क्या सीख रहे होंगे। मुझे लगता है कि ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं उन्हें पर्यावरण के बारे में कुछ सिखाऊं।
प्लास्टिक पायरेट्स की बदौलत ही पता चला कि Germany में नदी तट के हर दो वर्ग मीटर पर औसतन कचरे का एक टुकड़ा पड़ा मिलता है। फ्रांस में भी कचरे को तलाशने का प्रोजेक्ट चल रहा है। नाम है प्लास्टिक ओरिजिन्स। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ऐप के जरिए वो एक कदम आगे हैं।
We want to mobilize uh, as much as volunteers and citizens as we can to go on the river.
हमें ज़्यादा से ज़्यादा वॉलंटियर चाहिए। नदियों के किनारे वॉकिंग और नदी में कियाकिंग करते हुए डाटा जमा कर सकने वाले लोग।
So you can collect data doing kayaking or walking along riverbanks. Um, and using those data, using like the video footage they are going to take of the riverbank, we are, will be able to analyze those videos, detect uh, litter items, and, and use those data to map river plastic pollution.
उनके डाटा और उनके लिए वीडियो का विश्लेषण कर हम कचरे की पहचान कर सकते हैं और इस डाटा से नदी के प्लास्टिक प्रदूषण का खाका तैयार कर सकते हैं।
प्लास्टिक ओरिजिन्स चाहते हैं कि कचरे पर और कड़े कानून बने और यूरोपीय नदियों में प्लास्टिक की मात्रा सीमित की जाए। उनके कचरा नक्शे में प्रदूषित इलाके खास तौर पर चिन्हित हैं।
And it's, it's super important because it's going to help us um, to know exactly where we should act first, you know.
ये बहुत ज़रूरी है। इसी से हम जानेंगे कि सबसे पहला काम कहाँ करना है। प्रदूषण तो हर जगह है, लेकिन हमें पता है कि महासागरों में ज़्यादातर प्रदूषण नदियाँ ही पहुंचाती हैं।
Like the pollution is coming from everywhere, but we, we know that most of the pollution we find in the ocean is transported by rivers.
लेकिन अभी हम ये नहीं जानते कि कौन सी नदियाँ सबसे ज़्यादा प्रदूषित हैं।
But right now we don't know which rivers are the most polluted, uh, polluted ones.
लेकिन उनका ऐप माइक्रोप्लास्टिक को ट्रैक नहीं कर सकता। अकेले Germany में प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष चार किलो माइक्रोप्लास्टिक पर्यावरण में मिल जाता है। उसके मुख्य स्रोत हैं वाहनों के टायर, औद्योगिक कचरा और घरों का कूड़ा। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट भी इन बहुत बारीक कणों को फ़िल्टर नहीं कर पाते। लेकिन म्यूनिक का एक स्टार्टअप इकोफारियो सादा लेकिन कारगर ढंग से ऐसा कर पा रहा है। उनका प्रोटोटाइप अभी टेस्टिंग में है। सबसे ऊपर बाएँ हिस्से से गंदा पानी पाइप में आता है, जहाँ एक जोरदार घुमाव बहुत सारे माइक्रोप्लास्टिक वाले पानी को धक्का देकर ऊपर पहुँचा देता है। कंपनी के मुताबिक नगर पालिकाओं और उद्योगों का पचानवे फ़ीसदी माइक्रोप्लास्टिक ऐसे फ़िल्टर किया जा सकता है। उधर प्लास्टिक पायरेट्स मानते हैं कि प्लास्टिक प्रदूषण से निपटने के लिए और ज़्यादा कदम उठाने होंगे।